क्या कहना चाहूंगा देखो बढ़ती तो बहुत बड़ी और टाइमिंग भी अच्छा खासा दिया जा रहा जीडी वालों को पांच अठारा पांच वीस तक के टाइमिंग है और जहां तक उम्मीद है जीडी वालों के कम सकम जाद नहीं तो कम सकम 36 सले का 50 तक बंदे कार्ड उसके बाद था माद करें नाचली दवाई या वगएर खूट है तो नहीं उसके बाद फिर हमें वहां से बुलाकर हमारे स्टांप लगा इंगी महर उसके बाद महल कर वह कवास्ट के नहीं बूढ देते वहां एक इक सवा घंटा बैठे रहे है हमारे जो डिवाइड कर देता गुरूप कि आपका यह वाला गुरूप है आपके इस टाइम नंबर आएगा तुन्हों ने बता दिया था कि टेक्निकल वालों को नोवा नंबर था सर भागने का जैसे किसी बच्चे को जी डी ट्रेड के बच्चे को फास्ट या सेकंड हो जाएगी ना तो उसके हिसाब से होता है कि 12 बजे से यहां एंट्री इस्टार्ट हो जाती है रात के बारे सब्सक्राइब किसी बच्चे को जैसे कि कुछ बच्चों के हमारे पास कमेंट आते हैं कि सर हमें एक दो या तीन वैच में हमारा नंबर आ जाए तो उसके लिए अगर आप लेट आओगे तो आपको पहला या तो इसमें आप की सहूलियत है कि अगर आप अपना नमर चाहते हो तो उन्हें जल्दी एंट्री लेनी होगी अच्या अंते सवाल फॉजी बनने के अलावा वैसे तो अभी आपके पास और चांस हैं लेकिन फिर फॉजी बनने पारचाओंगा वैसे फिर हम किसान ही देकी ये नो ने बताया काफी सारी जानकारी दी इनों नहीं और भी हमारे साथ अब त्वरतियां किस ट्रेड में रेजिस्टेशन कर आया था कि इस आप जो आपके अकोर आप कि आप आप बता रहे हो आपके बैच में से 25 26 बच्चे 26 में बच्चे की लगवा क्या टाइमिंग होगी एंट्री उसने जैसे रणिंग क्वाली भाई कि आज के बैच में पांच 15 से ज्यादा समय दिया गया है अच्छा और दूसरे बैच में कितने बच्चों का बैच था वह इतने जैसे कि किसी के पास 48 गंटे से ज्यादा की रिपोर्ट है जैसे 50 या 60 गंटे की तो क्या उसे एंट्री नहीं मिल रही है आपने कब कराई थी कोबिट 90 को करा था तो यहां पर देखिए अभी इनोंने बताया यह किलरक ट्रेड के बच्चे हैं और आज भी रोजाना की तरह है आज भी किलरक ट्रेड में दो बैच बनाए गए हैं और आज लगवाग पांच 15 के लवग पंच ट्रेड में समय दिया गया पांच 20 के लवग ये बता रहे हैं और यहां पर अभी बच्चे Сबीच रहे हैं और यहां पर अभिएर्टी हैं इन से बात करेंगे आपने यह क काफी साथ आ रहे हैं और यहां पर काभी बच्चे में किस ट्रेड में कराया था कितनी आएट आपकी एक्चुल यह कितने बच्चों ने रनिंग वाई आपके उसमें क्या कमी रहे आज आप पर कमी ग्यार एसे चार चक्का मारेद पर थोड़ी दूर रह गए देखिए हमने काभी बच्चों से यहां पर बात की सभी बच्चों ने बताया कि भरती प्रिक्रिया काभी सांदार तरीके से चल रही है और यहां पर आने जो अभी तीन दिन सेस हैं आगामी अभ्यत्ति हैं जो 1400 मीटर की जो निरदारे समय में उन्हें रनिंग क्वालिफाई करनी है मैं जीडी ट्रेड के बच्चों की बता देता हूं जीडी के बैच यहां पर प्रतिरिन 78 बैच बनते हैं जो फ्रेस बैच बनते हैं वो 250 बच्चों के बैच बनते हैं और उनके लिए 5-20 तक का समय दे दिया गया दो बैच मैं से 50 से अधिक बच्चों ने किलरक ट्रेड में रनिंग क्वालिफाई गी तो पलबल की खबर हम आपको दखाते रहेंगे आप हमारे साथ बने रही है अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बैल आइकन दवाईए जिससे की आने वाले सारी वीडियो के नॉटिफिकेशन आसानी से आप पर पहुंच सकें और भी बढ़ती प्रक्रिया की पूरे भारत देश में कहीं भी कैसी आर्मी की बढ़ती है पलपल की खबर हम आपको देते रहेंगे जिन बच्चों ने य अगर आपको ये खबर अच्छी लगी है तो इसे लैक कर सेर जरूर करें और अभी तक आपने इस चैनल को सस्क्राइब नहीं किया तो चैनल को सस्क्राइब कर वेल आइकन जरूर से दवाएं